Hello friends, good Modi care morning. Modi care में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। चलिए मैं आज आप लोग के सामने एक ऐसा नुस्खा लेकर आया हूँ मोदी केयर का कि जिसको सुन करके आप लोग हैरान हो जाएंगे। मैं ये बताना चाहूँगा कि अगर जिसका भी घुटने का रिप्लेसमेंट होना हो, अगर डॉक्टर ने कह दिया कि ये कभी सही नहीं होगा, तो दोस्तों मैं बता देता हूँ कि मोदी केयर के प्रोडक्ट से जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर डॉक्टर ने यह कह दिया कि घुटने का जो है रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा, यहाँ पे जो है कृत्रिम जो है घुटना लगाना पड़ेगा, तब जा कर के ये चल फिर पाएंगे। अगर ऐसी प्रॉब्लम है, या तो आपके घुटने में थोड़ा सा भी चलने पे बहुत तेज़ पेन होता है, दर्द होता है, या तो चर चर की आवाज़ आती है, टक टक की आवाज़ आती है हड्डियों के बीच से, ऐसी समस्या है, या हाथ सही से उठ नहीं पाता है, घुटना सही से मुड़ नहीं पाता है, जोड़ों से प्रॉब्लम होती है, जोड़ जो है जहाँ से मुड़ना चाहिए वहाँ से मुड़ नहीं पाते हैं, अगर ऐसी समस्या है तो जी हाँ दोस्तों, ये मेरा वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए। मैं आज आप लोग को मोदी केयर का ऐसा प्रोडक्ट बताऊंगा जिससे कि कुछ दिन ही खाने से आपका जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यह वीडियो देखने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, ताकि मेरा कोई भी वीडियो इस प्रकार का बने तो आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि मोदी केयर का कौन सा मैं प्रोडक्ट लेकर आया हूं। और सबसे पहले मैं बता देता हूं दोस्तों कि जो घुटने का जोड़ होता है या हड्डियों का जोड़ होता है, आखिर में क्यों रिप्लेसमेंट डॉक्टर कह देते हैं कि रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा, या तो फिर चल फिर नहीं पाएंगे, या थोड़ा सा भी चलने में जो पेशेंट होता है उसको प्रॉब्लम क्रिएट होती है, या दर्द होने लगता है, या बहुत ही जलन होने लगती है घुटनों के बीच में। तो मैं बता दूं दोस्तों कि घुटनों के बीच में एक कार्टिलेज होता है। जैसे कि मान लीजिए कि ये मेरा घुटना है, एक इधर की हड्डी एक इधर की, इनके बीच में कार्टिलेज होता है एक मोटा सा, इसी पे जो है हमारा घुटना इस तरह से मूवमेंट करता है। और जब घुटनों के बीच का कार्टिलेज जो है धीरे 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 घिस जाता है, रगड़ से घिस जाता है, तो जो घुटनों के हड्डियां होती हैं दोनों वापस में जो है रगड़ करने लगती हैं। मैं बता दूं दोस्तों कि जो हमारे हड्डियों के बीच का कार्टिलेज होता है, घिस जाने के बाद जो है हड्डियां वापस में रगड़ करने लगती हैं। इस तरह से, इस तरह से देखिए, ये दोनों हड्डियां हैं तो इस तरह से रगड़ करने लगती है। तो इससे क्या होता है कि बहुत तेज़ पेन होता है, असहनीय पेन होने लगता है, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर वापस में जो है टकराएंगे या रगड़ करेंगे तो उसमें से जो है उष्मा उत्पन्न होने लगती है। अगर कोई भी या धातु हो या लकड़ी हो या हड्डी हो, अगर वापस में रगड़ करने लगे तो वो गर्म होने लगती है, ये नेचर होता है। और बीच में जब कार्टिलेज होता है तो कार्टिलेज पे इसे रगड़ करता है तो उसमें कोई मतलब गर्म होने का चांस ही नहीं होता है। जब कार्टिलेज घिस जाता है तो इसके कारण जो है हड्डियाँ वापस में जो है रगड़ करने लगती हैं। इसके कारण बहुत तेज़ी से जलन होने लगता है, पेन होने लगता है। और जो ऐसे पेशेंट होते हैं वे कुछ दूर चलने के बाद जो है बैठ जाते हैं, बहुत तेज़ी से पेन होने लगता है, आगे नहीं जा पाते हैं, चल नहीं पाते हैं। ये अक्सर करके जो है चालीस पैंतालीस के बाद जो पचास के बाद बुजुर्ग लोगों में ऐसी समस्याएं आती हैं। और महिलाओं में ज़्यादातर हड्डियों की समस्या होती है। जब महिलाओं में मीनोपॉज होता है, जब उनका मेंस्ट्रुएशन ख़त्म होता है, तो चालीस पैंतालीस के बाद हड्डियों की समस्या सबसे ज़्यादा क्रिएट होती है। और जिनकी हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो जाता है, उनके लिए भी ये बहुत अच्छा काम करेगा। जी हाँ दोस्तों, महिलाओं का जो ऑस्टियोआर्थराइटिस समस्या, ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या होती है तो चालीस पैंतालीस के बाद जो है बहुत तेज़ी से आती है। मर्दों के अपेक्षा महिलाओं की हड्डियां बहुत ही कमज़ोर हो जाती हैं, क्योंकि वो बिल्कुल सूख जाती हैं उसके बाद, और वो भंगुर हो जाती हैं, बहुत तेज़ी से टूट भी जाती हैं। और घुटनों की सबसे ज़्यादा समस्या मर्दों से ज़्यादा महिलाओं में होती है और ज़्यादा महिलाएं इससे ग्रसित होती हैं। तो चलिए मैं आपको बता दूं कि कहीं की भी हड्डियां हैं, अगर प्रॉब्लम क्रिएट होता है हड्डियों में, बहुत से पुरुषों या महिलाओं में सूजन होने लगती है या जो है हड्डियां अच्छे तरीके से मुड़ नहीं पाती, अगर ऐसी समस्या है तो मैं अपने मोदी केयर का प्रोडक्ट बताने जा रहा हूं। जी हाँ दोस्तों, जिसका नाम है ग्लूकोजामाइन। ग्लूकोजामाइन एक प्रकार का अमीनो शुगर होता है। और सबसे पहले मैं बता दूं कि जिसको शुगर की समस्या हो ग्लूकोजामाइन को नहीं लेगा, और बकिया सभी लोग ले सकते हैं इसको। तो ग्लूकोजामाइन को लेने से क्या होता है कि जो हमारे कार्टिलेज हड्डियों के बीच में घिसे रहते हैं वे फिर से रिपेयर कर देता है, निर्माण कर देता है, जिससे कि हड्डियाँ वापस में फिर से टकराती नहीं है, या तो उसमें लिक्विड बन जाता है, मुलायम हो जाता है बीच में और आसान हो जाता है, हड्डियों का पेन ख़त्म हो जाता है, सूजन भी ख़त्म होने लगती है धीरे धीरे, और चार से पाँच महीने चलाने के बाद धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है। दोस्तों ग्लूकोजामाइन को लेने का मैं तरीका बता देता हूँ। सुबह शाम खाना खाने के बाद दो दो टैबलेट सुबह शाम लेना पड़ता है, दो गोली सुबह में और दो गोली शाम को ग्लूकोजामाइन को लिया जाता है। और दूसरा टैबलेट है कैल्शियम कॉम्प्लेक्स। दोस्तों मैं बता दूं कि मोदी केयर का दूसरा प्रोडक्ट है वेल का आ, कैल्शियम कॉम्प्लेक्स। इसको खाने के बाद सुबह शाम एक एक टैबलेट लेना होता है। इसको लेने से क्या होता है कि जो हड्डियां हमारी कमज़ोर हो जाती हैं तब भी हमारे हड्डियों में पेन होने लगता है, और एक एज के बाद सारे लोगों की हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। तो ग्लूकोजामाइन के साथ कैल्शियम कॉम्प्लेक्स को चलाएं, और कहीं की हड्डियों का जोड़ हो, जोड़ का दर्द हो या हड्डियों का दर्द हो या हड्डियों में ऐंठन हो, अगर ऐसी समस्या हो तो ये दोनों प्रोडक्ट तीन से चार महीना चलाते ही आपका जो है छूमंतर हो जाएगा। और जो है गठिया की भी शिकायत हो, हड्डियों में सूजन हो, वो सब गायब हो जाएगी। हड्डियाँ नहीं मुड़ पा रही हो या थोड़ा सा भी चलने में समस्या हो रही है तो ये सब प्रॉब्लम क्रिएट जो होता है वो सब सही हो जाएगा। याद रख लीजिए, ग्लूकोजामाइन वेल ग्लूकोजामाइन है और वेल कैल्शियम कॉम्प्लेक्स है। ग्लूकोजामाइन दो दो टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद, और कैल्शियम कॉम्प्लेक्स एक एक टैबलेट खाना खाने के बाद सुबह शाम। दोस्तों जो मोदी केयर का कैल्शियम कॉम्प्लेक्स है ये डिज़ोल्व हो जाता है, हंड्रेड परसेंट जो है डाइजेस्ट हो जाता है। लेकिन इसके अलावा अगर कहीं दूसरे जगह से लेते हैं, मार्केट से लेते हैं, तो वो हंड्रेड परसेंट डाइजेस्ट नहीं होता है, क्योंकि ये सीधे जो है कैल्शियम को उठा करके टैबलेट बना देते हैं। क्योंकि कैल्शियम एक प्रकार का जो होता है चूना ही होता है, जो चूना से ही टैबलेट ये लोग बनाते हैं बहुत सी मैक्सिमम कंपनियां, और वो जो है जल्दी आसानी से पच नहीं पाती है। मैक्सिमम जो आ, हड्डी के डॉक्टर होते हैं, अगर कैल्शियम दे रहे हैं तो उसके साथ एक गैस की गोली देंगे, लेकिन मोदी केयर का अगर आप कैल्शियम कॉम्प्लेक्स को चला रहे हैं तो आपको अलग से गैस की कोई दवा नहीं लेनी पड़ेगी, आपको कोई ऐसी एसिडिटी की समस्या नहीं पड़ेगी। ये हंड्रेड परसेंट डिजॉल्व हो जाता है, पच जाता है, इसलिए इसे दोनों टाइम चलाया जाता है। अगर किसी को ऐसी समस्या हो कार्टिलेज को, या तो घुटने प्रत्यारोपण करना हो, या तो घुटना रिप्लेसमेंट करना हो, या बिल्कुल जो है डॉक्टर जवाब दे दिया हो, तो ग्लूकोजामाइन और कैल्शियम मोदी केयर का चलाएं। कुछ ही दिन में देखेंगे कि वो मरीज़ ठीक हो जाता है और आसानी से चलने लगता है। मेरा यह वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि यह नॉलेज सबको मिल पाए और सभी लोग जो है जो इसके इस रोग से ग्रसित हैं या इस परेशानी से ग्रसित हैं तो मोदी केयर का प्रोडक्ट को चलाएं और जल्द से सही हो जाएंगे। अगर किसी प्रकार का सुझाव लेना हो तो मेरा मोबाइल नंबर है eight two double nine three nine one one four six, याद कर लीजिए, फिर से याद कर लीजिए, बयासी निन्यानवे उनतालीस ग्यारह छियालीस। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करिएगा। नमस्कार।